हेलो फ्रेंड्स वॉल्यूमिस्टेडी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड्स राजस्थान वन विभाग भरती 2020 की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए बड़ी ओपीशल अपडेट आ चुकी है जैसा कि फ्रेंड्स आपको पता है राजस्थान करमचारी चैनल बोर्ड ने कुछी दिन पहले राजस्थान वन विभाग भरती 2020 से रिलेटेड एक नोटिफिकेशन जारी किया था जिसमें फ्रेंड्स वन पाल और वन रखचक भरती से रिलेटेड अपडेट्स जारी किये थे फ्रेंड्स में आपको बता दूँ वन पाल और वन रखचक भरती 2020 में कुल 1128 पदों पर भरती होनी है और फ्रेंड्स इसके आज से ओन लाइन फॉम भरना भी शुरू कर दिये हैं तो फ्रेंड्स राजस्तान करमचारी चैन बोर्ड ने इसका ओफिशल पोर्टल जारी कर दिया है और फ्रेंड्स SSO ID के थुरू इस बार फॉम भरे जाएंगे तो जिन भी कंडिडेटों के पास में SSO ID है वो कंडिडेट फॉम भर सकते हैं और जिन के पास SSO ID अभी तक नहीं है तो वो भी SSO ID बना कर राजस्तान वन विबाग भरती 2020 का फॉम भर सकते हैं फ्रेंड्स इस भरती से रिलेटेट जो भी अपडेट्स थे Officially notification में जारी कर दिये थे फिर भी आज की डेट में इस भरती से रिलेटेट अपडेट्स आये हैं मैं आपको बता दूँ कि आज के न्यूज पेपर में वन पाल और वन रख शक भरती के लिए आविदन करने से रिलेटेट अपडेट आया है तो यहां से देखिए राजस्तान करमचारी चैन बोर्ड की और से होने वाली वन पाल और वन रख शक भरती के लिए ओनलाइन आविदन पिरक्रिया 8 दिसंबर से प्रारम हो गया नहीं आज से प्रारम होने वाली है वो चुकी है फ्रेंड्स और आविदन की अंतिम्तिती 7 जनवरी है बोर्ड की और से यह भरती 1128 पदों के लिए हो रही है इसमें बन पाल के 87 और वन रख शक ए 1041 पद है बन पाल में 9 टे असप के लिए 73 और टी असप के लिए 14 Cathy और 1 रख चग में 9 TSP के लिए 886 और TSP के लिए 155 हैं फ्रेंट्स मैं आपको बता दू आप इसका फॉर्म कैसे भर सकते हैं क्या-क्या डॉक्मेंट्स चाहिए तो फ्रेंट्स इस वीडियो को अंत तक देखिए फ्रेंट्स आपको सबसे पहले SSO ID को लोग इन करना है जैसे ही आप SSO ID को लोग इन कर देंगे उसके बाद में SSO ID के जितने भी अपस हैं उसमेंसे सबसे पहले आपको recruitment section वाला अप ओपन करना है जैसे ही आप इस app को open करेंगे तो फ्रेंट्स इसमें अल्ल रिक्रूमेंट वाला एक ओप्शन दिया हुआ है वहाँ पर आप जैसे ही किलिक करेंगे तो 12 नंबर 12 पर आप देखेंगे तो राजस्तान वन विभाग भरती 2020 से रिलेटेड ओनलाइन फॉम बरने का लिंक वहाँ से एक्टिवेट हो जाएगा और जैसे ही आप वहाँ से किलिक करेंगे तो आप यहां से डायरेक्ट फॉम एप्लाइ करने का प्रोसेस शुरू हो जाएगा तो फ्रेंट्स यह अपडेट था आपके लिए वीडियो अच्छा लगाओ तो अपने दोस्तों के पास इसे सेयर कीजिए हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर प्रेंट्स वीडियो देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार